नमस्कार, गुड इवनिंग। Amit Shekhar 14 जून 2020 की शाम और काफ़ी पेनफुल सा समाचार मिला दोपहर में। काफ़ी देर तक सांस लेने में तकलीफ़ हो रही थी। ऐसा लगा कि किसी को बहुत अंतरंगता से जानते हैं और वो सडनली बहुत जल्दी चला गया, तो ऐसी फीलिंग आई। मैं बात कर रहा हूँ सुशांत सिंह राजपूत की। 1986 में जन्मे और मात्र 34 साल की उम्र में इतना टैलेंटेड बच्चा, जिसके म्यूजिक के इंटरेस्ट बहुत ही अच्छी थी। मैं उनको काफ़ी फॉलो करता था। इंजीनियर थे प्रोफेशन से, रात को तारे देखते थे। लैम्बोर्गिनी गाड़ी खरीदी थी तो बहुत खुश थे। बहुत सारा दान भी करते थे। कितने मरीजों का इलाज कराया जब भी उनका समय अच्छा चल रहा था। काई पो छे याद रहेगी, महेंद्र सिंह धोनी का जो रोल उन्होंने अदा किया वो याद रहेगी। मैं उनकी स्माइल और उनकी जो एकम्प्लिशमेंट है लाइफ में उसको याद करके लव एंड रिस्पेक्ट है उनके लिए। अब मृत्यु में कोई जजमेंट नहीं है, क्यों किया, कैसे किया, हमें उनके ज़िंदगी की पॉजिटिव चीज़ों को देखना है। और मैं कोई सलाह भी नहीं देना चाहूँगा आप लोगों को। बट एक बड़ा प्यारा सा बच्चा था, बिहार से ही थे, पटना से थे और चले गए तो दुख है। उम्मीद है आप सब भी इसमें गमगीन होंगे। तो एक ओम शांति हमारी तरफ से और श्रद्धांजलि। जो भी लोग ज्वाइन हो रहे हैं, पुष्कर भाई, मुकेश गुप्ता जी, विक्की भाई, स्वागत है आप सबका। और नेहा जी, स्वागत है आपका। तो आते हैं आज की टॉपिक पे। और कल की टॉपिक से ये टॉपिक निकली थी कि सपने हम देखते क्यों हैं और ये सपने होते हैं क्या, क्या इनका कुछ मतलब भी होता है। तो सपने जो डेफिनेशन के हिसाब से हैं, तो हम अक्सर इमेजेस में सपने देखते हैं, चित्र देखते हैं, कुछ नए आइडियाज आते हैं, कुछ इमोशंस होती हैं, कुछ फीलिंग्स भी आती है सपने में। पर ये इनवॉलेंटरी होता है, इस पे हमारा नियंत्रण बिल्कुल नहीं होता है। अब ब्रेन देखता है सपना कि माइंड देखता है, तो माइंड की ही बात अक्सर दिखेगी कि आपके दिमाग में जो चलता है नींद के दौरान उसको सपना बोलते हैं। यहाँ तक कि आप देखेंगे कि हमारे जितने भी पुरानी किताब हैं, किसी भी धर्म से रिलेटेड किताब है, उसमें सपनों की बात ज़रूर लिखी गई है। यहाँ तक कि सपनों से पहले लोगों को मार्गदर्शन मिलता था कि किस तरह का राजनीतिक या सोशल या फिर दिन प्रतिदिन के काम में कौन सा डिसीजन कैसे लिया जाए, लोग सपनों से सीखते थे और जानते थे। मनीष जी, स्वागत है आपका।
तो एक काफ़ी फ़ेमस साइकोलॉजिस्ट हैं फ्राइड साहब, फ्रॉड साहब, फ्रॉड नहीं बोलूँगा, फ्रूड बोलते हैं उनको, सिगमंड फ्रूड। सौ साल पहले उन्होंने लिखा था कि अनकॉन्शियस रिप्रेस्ड थॉट जो होते हैं, कॉन्फ्लिक्ट होते हैं, बचपन से जो आपके मन में चीज़ें दबी रह गई, वो सपने बन के बार बार आपके पास आते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल मेरे को एक सपना आता है बराबर, वो क्या, अभी मैं जीवन की जिस अवस्था में हूँ, सडनली मुझे लगता है मैं स्कूल में बैठा हूँ और कोई पेपर दे रहा हूँ। तो <laughs> अभी एक्सप्लेनेशन पढ़ रहा था तो पता चला कि ये एक तरह से आपका दिमाग आपको बताता है कि आप उस समय उस परीक्षा से निकल गए थे, तो अगर अभी कोई परीक्षा चल रही है आपके जीवन में तो आप उसमें से भी निकल जाएँगे। अब देखिए, ये मतलब मुझे नहीं पता था आज तक। हालाँकि अल्फ्रेड एडलर साहब हैं जो कि दूसरे साइकोलॉजिस्ट, उनका बोलना है कि नहीं, सपने आपकी जो करंट जीवन है और जो वस्तु स्थिति है उसके इर्द गिर्द चलते हैं और आपको रास्ता बताते हैं कि उस प्रॉब्लम से, उस सिचुएशन से कैसे निकला जाए। पापा स्वागत है, राजीव भाई welcome. On an average हम जो चार से छह घंटे की नींद हम निकालते हैं तो कहा जाता है कि हम उसमें कम से कम दो घंटे हम सपने देख रहे होते हैं। अब बताइए, ये चाहे आपको याद हो ना हो, सपने हर देखते हैं, मतलब हर इंसान सपना देखता है। तो अपने स्लीप वाली टॉपिक में याद कीजिए, हमने बात की थी रैपिड आई मूवमेंट। जब भी हम सोने जाते हैं और आँखें बहुत गोल गोल घूम रही होती है तभी हम सपना देख रहे होते हैं। बहुत सारी ब्रेन केमिस्ट्री चेंज होती है, बहुत सारे न्यूरो हार्मोन्स रिलीज होते हैं उस समय में। अब सपना याद क्यों नहीं रहता, ये भी आज की टॉपिक में हम थोड़ा डीप में जाकर देखेंगे। तो जैसे बुक्स की बात हुई तो मंडुकाय मांडुक्य उपनिषद जो हिंदू माइथोलॉजी में काफ़ी इंपॉर्टेंट मानी जाती है, उसमें स्वप्न को एक अवस्था माना गया है। उसी तरह से जैसे कि जागृति एक अवस्था है, सोना एक अवस्था है, तो बताया गया कि आत्मा तीन अवस्थाओं से गुजरती है, उसमें से स्वप्न एक अवस्था है। अब मैं सोचता, बचपन से ही सोच रहा हूँ कि इसका कुछ मतलब भी होता है, हम सपने देखते हैं तो क्यों देखते हैं। अब देखिए, वो कल के विचार से ये विचार निकल के आई और हमने थोड़ी रिसर्च की, तो उम्मीद है आप लोगों को भी कुछ नई इन्फॉर्मेशन इसमें से मिलेगी। तो हम सपने क्यों देखते हैं, इसके पीछे कुछ सपने एज अ थेरेपी काम करते हैं। जैसे हमारे दिमाग में कुछ कन्फ्रंटिंग इमोशनल ड्रामा चल रहा है, आपकी जीवन में जो उथल पुथल चल रही है वो, और दिमाग उसको प्रोसेस करता रहता है। तो जब भी रात को हम और आप सो जाते हैं तो हमारा जो माइंड है, हमारा जो माइंड ब्रेन कनेक्शन बनाता है कि ये जो सिचुएशन है और आप जो महसूस कर रहे हैं दिन में, उसका जो कनेक्शन बन के आता है तो एक सपने के तौर पे निकल के आता है। ये एक थ्योरी है।
Dream में हम फाइट और फ्लाइट की ट्रेनिंग भी लेते हैं। और फाइट और फ्लाइट हम अक्सर बात करते रहते हैं कि आप किसी हालत में आप लड़ाई करेंगे या फिर भाग जाएंगे। तो ये सब स्वप्न की अवस्था में एमिगडेला, जो हमारा छोटा ब्रेन जिसको हम बोलते हैं पीछे होता है, वो बड़ा ही एक्टिव रहता है। तो वो क्या कर रहा है उस समय, या तो लड़ने की या तो भागने की तैयारी कर रहा है। तो जो न्यूरोलॉजिस्ट उनका बोलना है कि एक तरह का प्रैक्टिस राउंड है जिसमें आपको प्रैक्टिस कराया जा रहा है कि अगर वास्तव जीवन में, वास्तविक जीवन में वो अवस्था आए तो आप उसको हैंडल कर पाए। बट ये भगवान की दया है कि जब भी हमारी नींद आती है और उस अवस्था में हम पैरालाइज्ड होते हैं, नहीं तो पता चले कि वो फाइट और फ्लाइट तो हम सही में बेड पे दौड़ना चालू कर दें। लेकिन एक तरह की पैरालिसिस होती है बॉडी में, जैसे आप सोएंगे तो स्लीप वाले टॉपिक में हमने बात की थी कि इसका एक दूसरा फायदा ये भी होता है कि आपके साथ जो सो रहा है उसको आप कहीं रात में घुसा ना मार दें, हाँ, तो ये नहीं होता है। ड्रीम्स एज your muse, मतलब जो क्रिएटिव सोचने वाले लोग हैं, अक्सर उन्होंने ये बात रिपीट बताई है लोगों को कि खासकर जो आर्टिस्ट लोग हैं कि अरे यार मुझे रात को सपने में एक बहुत कमाल का आइडिया आया, एक पूरा पूरा गाना याद आ गया, किसी फिल्म की आइडिया आ गई। तो ये जो आर्टिस्ट लोग हैं उनका बोलना है कि सपने में ऐसे अच्छे ब्रिलियंट आइडियाज कैसे आ जाते हैं। हाय अंचल आइए, कि इतने ब्रिलियंट आइडिया क्यों आते हैं? क्योंकि उस समय जब भी आप सो रहे होते हैं तो हमारा जो लॉजिकल ब्रेन है, जो लॉजिक लगाता है, वो बंद रहता है। अब जब वहाँ लॉजिक नहीं रहेगी तो वहाँ तो नई नई चीज़ें क्रिएट कर सकेंगे आप। तो अक्सर जीवन में भी हम लॉजिक के वजह से कई चीज़ों में रुक जाते हैं कि नहीं पहले ऐसा नहीं हुआ था, किसी ने ऐसा नहीं किया है। ड्रीम्स जो सपने होते हैं वो एक मेमोरी एड भी हैं। वो क्या करते हैं कि हमारी जो पूरे दिन में जो इंफॉर्मेशन हमारे दिमाग में गई है उसको स्टोर करते हैं, और जो चीज़ें हमें नहीं चाहिए उसको हटाते भी हैं, जो चीज़ सीखी है, काम की है, उसको रखना भी है। तो जो भी बच्चे पढ़ते हैं, अगर मान लीजिए आपने बहुत देर तक पढ़ाई की, रात को पढ़ाई की, और अगर आप एग्जाम देने से पहले थोड़ी देर सो लें और सोकर उठें तो आपकी जो मेमोरी है वो ज़्यादा कंसोलिडेट हो पाती है, बशर्ते कि आप रात भर जगे और सीधे जाकर के एग्जाम देने चले गए। अभी जो अनइम्पॉर्टेंट मेमोरीज होती है, बहुत सारा दिन में कचरा भी आता है, उसको भी छटाई का काम होता है। और ये जो कॉम्प्लिकेटेड थॉट्स होते हैं, जो फीलिंग्स होते हैं, दिन भर जो हमारे दिमाग में चला, उसकी सॉर्टिंग भी होती है। बट कुछ सपने होते हैं जिनमें हमें डर भी लगता है रात को, तो नाइटमेयर्स उनको बोलते हैं। अभी आपकी लाइफ में जितनी स्ट्रेस होगी, जितनी एंग्जाइटी होगी, या फिर आप कुछ अलग अलग तरह के दवाई ले रहे होंगे, तो आपको लगातार रेगुलर नाइटमेयर आ सकते हैं। हालांकि इसको नेशनल स्लीप फाउंडेशन जो यूएसए में है, वो इसको एज अ स्लीप डिसऑर्डर के तौर पे देखते हैं और आपको स्लीप स्पेशलिस्ट से मिलने की सलाह दी जाती है। पाँच प्रतिशत लोगों को लगातार एक ही तरह के डरावने सपने आते हैं अमेरिकन स्लीप फाउंडेशन के हिसाब से। कुछ कमेंट्स आ रहे हैं, देख लेते हैं। राजीव जी बोलते हैं, then dream why not saved a person from suicide. सही बात है।
ये देखिए, ये सुसाइड का जो डीमन है ना, अपने आप में परिपूर्ण नहीं महसूस करना, तो आपके पास चाहे कार हो, बंगला हो, बहुत सारे लोग आसपास हों, सब कुछ रहने के बाद भी अगर दिल में आपके अंदर में लगता है I am not enough, मैं परिपूर्ण नहीं हूँ, तो कहीं ना कहीं वहाँ से वो एक भावना आती है। आ, ये टॉपिक बहुत ही ताज़ा है और जैसे जो दिवंगत आत्मा है उनकी श्रद्धा में हम आज कुछ इसमें डिसेक्शन नहीं करेंगे, बट कभी बात आएगी तो देखेंगे। आ, हमने एक छोटा सा कोर्स भी किया है, तो एक certified mental health first aider के नाते से मैं चाहूँगा इस टॉपिक को हम लें, बट आज नहीं। तो वापिस आते हैं, हमारे जो स्वप्न हैं उनको कुछ इन्फ्लुएंस करती है कोई चीज़ क्या? हमारे हम सपने कैसे आएंगे रात को, इसके ऊपर कुछ नियंत्रण है क्या? सबसे पहला नियंत्रण और या पहली चीज जो इन्फ्लुएंस करती है वो है आपकी हेल्थ कंडीशन, आपकी स्वास्थ्य की क्या हालत है। मतलब जैसे ही अगर आप स्लीप डिप्राइव्ड हुए, मान लीजिए आपने एक दो रात अच्छे से नींद आपकी नहीं हुई है, आपकी इमीडिएट ड्रीम्स बढ़ जाएंगे, क्योंकि आपकी आप बहुत जल्दी झपकी मारेंगे ना, और जब भी आप कम सो रहे हैं, नींद पूरी नहीं हो रही, तो आपको सपने याद भी ज़्यादा रहेंगे। ये अमेरिकन स्लीप फाउंडेशन का कहना है। प्रेगनेंसी में स्वप्न बहुत बढ़ जाते हैं जब ये गर्भावस्था का समय होता है, तो ये आज की रिसर्च से पता चली, तो मुझे अभी बात करूंगा, पूछूंगा आ, बाकी जो भी लोग देख रहे हैं जिनको प्रेगनेंसी का अनुभव है, बताएं कि क्या, और ये भी बताते हैं कि उस समय जो स्वप्न होते हैं बड़े विविड होते हैं। विविड मतलब याद रह जाते हैं, बड़े क्लियर विविड ड्रीम्स। जब भी आप स्वप्न से उठे और आपको सब याद हो कि मैंने ऐसे देखा, ऐसे देखा, ऐसे देखा। एक और चीज़, आप जितना डिप्रेशन में होंगे, आपके लाइफ में जितनी एंजाइटी होगी, या फिर आपको अगर बाइपोलर डिसऑर्डर है, जिन लोगों में बाइपोलर डिसऑर्डर क्या बोलूँ, एक स्प्लिट पर्सनैलिटी होती है, कभी खुश हो गए, कभी तुरंत बड़े डिप्रेस हो जाते हैं, तो ऐसे लोगों में इंटेंस डिस्टर्बिंग नाइटमेयर देखे गए हैं। उनको बार बार बड़े ही डरावने नेगेटिव ड्रीम्स आते हैं। तो ऐसी किसी भी हालत में अगर मान लीजिए रिपीटेटिव पैटर्न है, मुझे पूरा भरोसा आप में से किसी को नहीं हो रहा होगा, लेकिन अगर होता है तो एक जो न्यूरोफिजिशियन है, एक साइकियाट्रिस्ट हैं, उनसे या स्लीप के एक्सपर्ट हैं, उनसे एक बार दिखाने की सलाह दी जाती है। दूसरी फैक्टर, खाना। अगर आपने रात को बहुत हैवी खाना खा लिया, यहाँ तक खा लिया, बहुत तेल वाला, बहुत फैटी चीज़ खा ली, तो उसको पचाने में और हाई कार्ब खा ली, हाई शुगर कंटेंट खा ली, तो आपकी स्लीप पैटर्न डिस्टर्ब होती है। अब जब डिस्टर्ब स्लीप मतलब ज़्यादा छोटे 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 सपने आएंगे आपको, तो खाने से रिलेशन है। डेली एक्टिविटी आपकी कैसी है, आप दिन भर में कौन सी कौन सी एक्टिविटी करते हैं। जो लोग सुबह में मॉर्निंग वॉक एक्सरसाइज कर पाते हैं उनकी स्लीप ज़्यादा स्टेबल होती है, उनके स्वप्न में उनको वो स्वप्न भी स्टेबल आते हैं उनको। तो अगर आप अपनी एंग्जाइटी को, अपने स्ट्रेस को, अपने काम का ये सब लेकर के अगर बेड पे सोचते सोचते सोते हैं तो आपको नाइटमेयर्स और एंग्शियस सपने आने के चांसेस बढ़ जाते हैं।
अब अब आपसे कुछ लोग होंगे जिनको स्वप्न याद नहीं रहते होंगे। हैं हमारे घर में एक दो लोग जिनको स्वप्न अच्छे से याद रहते हैं, कुछ है जिनको कुछ याद ही नहीं रहता। तो ये तो डॉक्टर्स और नेशनल स्लीप फाउंडेशन यूएसए का बोलना है कि स्वप्न सब लोग देखते हैं, अब याद रहे ना रहे अलग बात है। तो क्या हम अपने आप को ट्रेन कर सकते हैं क्या किसी स्वप्न को याद करने के? बिल्कुल कर सकते हैं। एक हार्मोन होता है नॉर इपिनेफ्रिन, जो कि जैसे ही हम सोने जाते हैं, सोने की अवस्था में जाते हैं, तो नॉर एपिनेफ्रिन की मात्रा संख्या जो है ब्रेन में कम होने लगती है और ये है मेमोरी का काम करती है। तो अब बताइए, मेमोरी वाली हार्मोन चली गई और बढ़ गई क्या? एसिटाइल कोलिन, जो कि सिनेप्सिस को जोड़ रही है और आप एक नई नई कहानी बना रहे हैं मन ही मन अंदर में, तो आपको वो याद नहीं रहता। तो जो स्लीप एक्सपर्ट्स हैं, जो Dream एक्सपर्ट्स हैं, वो बोलते हैं कि आप एक इंटेंशन रखें, रात को जब भी सोने जाएं तो बोले आज अभी तो मैं सोने जा रहा हूं और मुझे सपना याद रहना चाहिए। ये बार बार प्रैक्टिस करने से लोग अपने सपने को याद भी कर पाते हैं। हालांकि इसी रिसर्च के दौरान पता चला, और काफ़ी लोग हैं जो स्लीप और Dream एक्सपर्ट्स हैं, वो बताते हैं कि आपको एक Dream की जर्नल भी आप रख सकते हैं, कि आप एक किताब रखें, इंटेंशन इंटेंशन के साथ सोने के समय जाएं कि आज रात में मुझे इसके बारे में सोचना है। वो चाहे आपके काम से रिलेटेड हो सकता है, आपके रिलेशन से, आपके हेल्थ से, या कोई ज़िंदगी में जो चीज़ चल रही है वो सोच करके लिखें। और यहाँ तक ये बताते हैं कि Dream का जो जर्नल है वो अलग होना चाहिए, उसमें आप बाकी चीज़ नहीं लिखने हैं, खाली सपने ही लिखने हैं। और अब अब आज रात है, चौदह जून को सोने जा रहा हूं, तो रात में लिख देना है पंद्रह जून, एक पेज पर छोड़ देना है। सबकॉन्शियस को ये जाता है कि अच्छा ये बंदा सीरियस है, तो इसको कुछ काम की चीज़ दिखानी होगी। तो डॉक्टर दीपक चोपड़ा जी बताते हैं कि आपके जो ड्रीम्स हैं, आपके जो सपने हैं, आप उनको कैसे इन्फर कर सकते हैं, उसे किस तरह से एक मीनिंगफुल चीज़ निकाल सकते हैं। और साइंस में तो बहुत प्रूवन नहीं है, हालांकि न्यूरोफिजिसिस्ट और न्यूरोलॉजिस्ट इसके ऊपर बहुत सारे रिसर्च कर रहे हैं, बट हमारी सभ्यता में, हर किसी सभ्यता में स्वप्न को बहुत ही इंपॉर्टेंस दी गई है कि एक तरह से भगवान से जो वार्तालाप होती है तो वो सिग्नल्स भी स्वप्न के थ्रू मिलते हैं हमें। नमस्कार संध्या जी, thank you, आपको टॉपिक अच्छी लगी तो आपके विचार भी शेयर कीजिएगा। तो अभी देखिए अलग-अलग तरह के, हमने तो ये देख लिया कि स्वप्न आने में क्या-क्या चीज़ें प्रभावित करती हैं, बट अलग-अलग तरह के क्या स्वप्न होते हैं और उनका मतलब क्या हो सकता है हमारे लिए, इसके ऊपर थोड़ा ध्यान देते हैं। नेहा जी कुछ लिख रही हैं, मैं जरा एक नेगेटिव सपने कैसे कम किए जाएं, बिल्कुल आ, हम आते हैं उसके ऊपर में कि नेगेटिव स्वप्न को हम कैसे कम कर सकते हैं। एक तरह से एंजाइटी जो है, एक तरह से हमारी लाइफ में जो चल रही है, आ, और अगर बहुत ही ज़्यादा रिपीटेटिव हो रहे हैं कि नेहा आपको बार बार ये स्वप्न उस तरह के आ रहे हैं, तो एक थोड़ा कंसल्ट करना होगा। हालांकि ये टॉपिक खत्म होने तक जाने दीजिए, उसके बाद अगर आपको आपके सवाल का जवाब नहीं मिला है तो हम वापस इसमें आएंगे। एक सवाल, आप लोग क्या सुबह उठते हैं तो आ, अपनी फैमिली में Dream डिस्कस करते हैं कि आज मैंने ये सपना देखा? मैं कभी-कभी करता हूँ, आज भी किए। दो अलग-अलग एकदम अलग किस्म के सपने देखे हैं और जो उन सपने से रिलेटेड लोग थे उनसे बात भी की है। अ, बड़ा मज़ा आता है। मेरे बड़े भाई हैं, बस दो चार महीनों की बड़ाई छुटाई है, नीलमणि राय जी। और अगर चंचल और अंचल सुन रहे होंगे तो ओ my God, उनके जो सपने होते हैं, ओ हो हो हो। बचपन में हम सुबह सुबह उनसे पूछते थे, एक तो पहले वो हंसते हुए उठते थे, तो मुझे क्या हुआ, तो आज रात को बहुत कमाल का सपना देखा। अब मतलब उनके सपने की जो डिमेंशन है, इतना फनी सपना होता था। एक छोटा सा एग्जाम्पल देना चाहूंगा आप लोगों को। एक बार उठे तो हंसते हुए पूछे क्या हुआ, तो बोले देखे ऑपरेशन थिएटर में डॉक्टर ऑपरेशन कर रहा था। बोले तो इसमें हंसने की क्या बात है? बोले नहीं, वो डॉक्टर ऑपरेशन कैसे कर रहा था ना, उसने वो साइकिल में हवा देने वाली पंप रखी थी और वो पेशेंट के मुंह में उसको हवा दे रहा था और पेशेंट को इतना फूलते फूलते इतना फूल गया ना कि पेशेंट उड़ गया ऊपर में। अब बताइए, हम लोग तो ऐसे ही सपने आते थे नीलू भैया जी को, अभी भी आते हैं। और कभी-कभी बात होती है तो मैं उनसे पूछता हूँ क्या अभी भी वो सपने आ रहे हैं आपको ऐसे पुराने बचपन वाले कि नहीं? बड़ा मजा आता था उनसे, उनके सपनों का इंटरप्रिटेशन समझने में। अब मैंने ये भी आ, कोशिश की जानने की कि ये जो फनी सपने आते हैं इसके ऊपर में बहुत कम जानकारी है, वियर्ड सपनों की जानकारी है। तो नीलू भैया अगर आप सुन रहे हो तो बताइएगा कि अगर आपको अभी भी वो फनी वाले सपने आते हैं कि नहीं। संध्या जी कुछ लिख रही हैं, I have heard that we live in a parallel world and what we dream happens somewhere might sound weird, but what are your thoughts? Uh, मैं आपसे पूरी तरह सहमत हूँ। ये जो पांच सेंस के थ्रू, जो सेंसरी सिस्टम के थ्रू हम जो डिमेंशन समझ रहे हैं, इसके परे भी अलग चीजें हैं। अभी जैसे एक माइक्रोवेव है और उससे लोग कम्युनिकेट कर सकते हैं, ये एक 500 साल पहले किसी को बोलते तो बोलते पागल हो गया, या फिर ये बोलते कि आदमी दुनिया में कहीं भी रहे एक दूसरे से बात कर सकता है, तो बोलिए तो देवता लोग करते थे, अभी हम आप कर रहे हैं। तो जो चीजें हमारी समझ के परे है उसको नकार देना कि नहीं ऐसा होता नहीं है, पहले करता था संध्या जी, अब नहीं। अब तो मुझे ये जानकारी हो रही है कि मुझे कुछ पता नहीं है, मैं कुछ नहीं जानता, और जितना जानता हूं तो और खुद को छोटा पाता हूं कि हमारी समझ के परे भी बहुत सारी शक्तियां हैं। अब मुझे तो ये सवाल दिमाग में बराबर चलती कि मेरी समझ मेरी है भी कि हम सबकी एक कलेक्टिव समझ है। अभी मैं इंटेंसली किसी के बारे में सोचूं तो दुनिया के भले किसी भी कोने में हो, उनके दिल में वो बात पहुंच जाती है। अब ये जो टेलीपैथी जिसको बोलते हैं, अब इसको कौन सा साइंस समझाए? तो मैं ये मानता हूं संध्या जी कि हम सब एक सोर्स से जुड़े हुए हैं। उस सोर्स को हम अपनी अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से भगवान, नेचर, शक्ति, प्रकृति जो बोल रहे हैं, बट हम सब जुड़े हैं। और बांटने की कोई लिमिट नहीं, कितना भी बांट सकते हैं। घर में पति पत्नी में बांट सकते हैं, बच्चे बच्चे में बांट सकते हैं, नहीं तो पूरा गांव आपका हो सकता है, पूरा समाज आपका हो सकता है, पूरी पूरे देश, पूरी मानवता आपकी हो सकती है। तो ये हमारे ऊपर। राजीव जी बोले बरसों बीत गए हैं जब सपने नहीं आते, या मैं भूल जाता हूं या पता नहीं। राजीव जी सपने बिल्कुल आते हैं और सबको आते हैं। तो आज हम थोड़ी ये भी देखेंगे कि हम क्या अपने सपनों को याद कर सकते हैं क्या, और उनका कुछ मीनिंगफुल इंटरप्रिटेशन है क्या। बिल्कुल है। जैसे संध्या जी बता रही हैं कि ये जो सबकॉन्शियस माइंड है वो सपनों के थ्रू हमें बहुत सारी चित्र बता जाता है। अब ये क्या है? ये तो ट्रांसमिशन चल रही है। हमारा एंटेना कितना जगा हुआ है कि उसको पकड़ पा रहा है कि नहीं पकड़ पा रहा है। एंटेना है हम सब में, बस उसको जगाने की और पकड़ने की जरूरत है। कोशिश करते हैं कि कुछ आयाम उसके आज निकल के आ पाए। तो जब से हमने ये श्रृंखला की शुरुआत की कि आप सबसे बातचीत करेंगे, तो लाइफ में बहुत सारे सवाल हैं जो बचपन से चल रहे हैं। अब धीरे धीरे जैसे जैसे उनके सवाल मिलते हैं तो मेरा मन हुआ कि आप सबसे उसको शेयर क्यों ना किया जाए। तो सपनों वाली श्रृंखला में आगे बढ़ते हैं, बताते हैं कुछ स्टैंडर्ड Dream होते हैं। अब ये बताइए, चंचल का कुछ कमेंट है, सबसे ज्यादा नीलू भैया को सपना आता था और सुबह सुबह सुनना पड़ता था, और कितने एक्साइटेड रहते थे वो सुनाने के लिए। हमें भी मजा आता था बहुत उनके सपने सुनने में। अभी नेशनल स्लीप फाउंडेशन के हिसाब से हम चार से छह बार सपना देखते हैं हर रात में, और आंख की मूवमेंट उस समय आंख बहुत गोल गोल घूम रही होती है। पैंसठ प्रतिशत सपने जो आप देखते हैं, 65% ड्रीम्स, वो रिलेटेड हैं जो आपकी जिंदगी में चल रहा है उसके आजू बाजू, जो आपकी एक्सपीरियंस है, जो अनुभव में आपके चल रहा है, आप उसी का सपना देखेंगे। तो चाहे वो जॉब से रिलेटेड स्ट्रेस हो सकता है, मैं आजकल वो ऑफिस वाले सपने ज़्यादा देख रहा हूँ, या ऑफिस जाना नहीं पड़ रहा है तो अभी घर बैठे बैठे दिमाग में बहुत सारी चीज़ें चल रही है कि वो मीटिंग हुई तो उसमें क्यों नहीं हुए, ये काम बच गया, वो जब भी फेस टू फेस इंटरेक्शन होती तो अलग बात होती है। आ, तो आप जिस परिस्थिति में हैं उसके रिलेटेड आपको सपने आ सकते हैं। सपने जो होते हैं मोस्टली विजुअल होते हैं, आपको चित्र दिखाई देते हैं। बहुत कम लोग हैं जो कि सपनों में कुछ गंध पा पाए, अदरवाइज उनको दिखाई देता है, एक इमेज दिखाई देती है, चलती फिरती चीज दिखाई देती है। हालांकि ज्यादातर लोग हम में से कलर में सपना देखते हैं, मैंने कलर टेलीविजन वाला कलर में सपना देखते हैं। कुछ लोग के सपने ब्लैक एंड व्हाइट होते हैं। तो आप में से जिनको अगर याद है कि आपका जो आखिरी सपना था उसमें आपने उसको कलर में देखा कि ब्लैक एंड व्हाइट में देखा, आप किसी से बातचीत कर रहे थे कि आपको खाली कुछ एक फिल्म की तरह दिख रहा था, या फिर आपको कुछ सुनाई दे रहा था कि रेडियो बज रहा है? जरा सोच के बताइएगा। मेरे सपने विजुअल होते हैं, मेरे सपने एक्चुअली लेयर्ड होते हैं। उसमें कई बार तो कंटिन्यूटी होती है, एक सपना बहुत देर तक, आप कितना देर तो, तो सपने में ही बता नहीं सकता मैं, कोई सपना लंबा तक चलता है, कोई छोटे-छोटे अंशों में होता है। हम आगे और बात करेंगे डिटेल में इसकी। पवन जी गुड इवनिंग।
पवन जी वीडियो नहीं आ रही है, आपकी नेटवर्क की कुछ इश्यू होगी, क्योंकि मेरे यहाँ जो पैरामीटर्स दिखा रहे हैं ये सब बिल्कुल प्रॉपर ऑडियो वीडियो सब दिख रहा है। तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा एक बार रीलॉग इन करके देखें आप। Thank you. तो आप में से बताएंगे कितने लोग कलर में Dream देख पा रहे हैं और कितने लोग हैं वो ब्लैक एंड व्हाइट में Dream देखते हैं। आपके लाइफ में जितनी कम स्ट्रेस रहेगी और आप जितनी खुश होकर के और बिना चिंता के सोने जा पाएंगे, आपकी स्वप्न उतने ही शानदार होंगे, एकदम सुखद स्वप्न जो बोलते हैं वो होंगे। बड़े फनी से स्वप्न आना, वियर्ड स्वप्न आना, अ, ये अमेरिकन स्लीप फाउंडेशन के हिसाब से कॉमन है और बड़ा नॉर्मल भी है। आपको अगर बेतुके स्वप्न आते हैं तो मतलब ये नॉर्मल है पूरा। Thank you, thank you. You can't see yourself in dream. अरे नायक जी, ना ना ना, मैं तो स्वप्न में अपने आप को अच्छे से देखता हूँ, हम तो अच्छे से देख पाते हैं और कई सारी क्रियाएं भी कर पाते हैं, वो आगे बताते हैं आपको। तो नायक जी ये बताइए कि आप खुद को स्वप्न में ब्लैक एंड व्हाइट में स्वप्न देख रहे हैं कि कलर में देख रहे हैं? अच्छा, एक और चीज, आपका जिस तरह का मूड है दिन का, कैसा मूड था, आपने दिन भर में किस तरह का समाचार सुना है, आ, कोई तकलीफ है क्या आपको, आ, क्या कुछ बहुत ही वायलेंट चीज हुई है, हिंसा बहुत ज्यादा कहीं सुनी या जानी, अभी कोरोना का बात ले लीजिए। दूसरी, आप कौन से धर्म में आपकी बिलीफ है, श्रद्धा है, उसके हिसाब से भी आपके स्वप्न डिसाइड होते हैं। बता, बहुत सारे लोग को जीसस क्राइस्ट दिखाई देते हैं, मुझे कभी-कभी भोलेनाथ आते हैं, कभी-कभी कृष्णा भी आ जाते हैं, भोलेनाथ अक्सर आ जाते हैं बीच-बीच में। अभी जो कॉमन थ्रेड है स्वप्नों का, तो बहुत सारे लोगों को कॉमन सपना एक आता है मरने का, और मरने का डर या मरते हुए खुद को देखना, ये मुझे नहीं आता। अगर आप में से किसी को आता है तो बताइएगा, हालांकि ये सबसे कॉमन सपना है। दूसरा फिजिकल वायलेंस का कि कोई आपको मार रहा है, ये कभी-कभी आता है, रेगुलर नहीं है। तीसरा सबसे कॉमन, कोई आपका पीछा कर रहा है और भाग रहे हो, ये आता है मुझे। तो हालांकि ये बोला गया है कि ये थोड़ी आगे इंटरप्रिटेशन है, बट आप में एंजाइटी रहेगी, स्ट्रेस रहेगी, तो इस तरह का स्वप्न आता है। नाइट टेरर्स होते हैं एक, ये बच्चों में आते हैं नाइट टेरर्स, बड़े लोगों में नहीं आते। ये स्वप्न की स्थिति नहीं है, ये नाइट टेरर्स में बच्चे आपके जग जाएंगे, चिल्लाते हुए उठ सकते हैं, हाथ पैर मारते हुए, छोटे बच्चों में होता है, प्रॉब्लली आठ दस साल तक ठीक हो जाता है ये। उनकी सांस तेज होगी, दिल धड़क रहा होगा और वो बता पाएंगे कि वो किस चीज़ से डर गए हैं, लेकिन थोड़े डिसोरिएंटेड भी होते हैं। तो ये, ये स्वप्न नहीं है, इसको नाइट टेरर बोलते हैं, नाइट मेयर्स भी नहीं। इसके बाद की जो चीज बात करने वाले, बड़ी इंटरेस्टिंग चीज है, ये है ल्यूसिड ड्रीमिंग। ल्यूसिड ड्रीमिंग आपको कैसे बताऊं कि आप स्वप्न की अवस्था में हैं आप स्वप्न देख रहे हैं, वो मूवी चल रही है और आपको ये पता है कि आप सपना देख रहे हैं। कमाल का अनुभव है, कमाल का अनुभव है। तो कई बार हुआ है मेरे साथ कि बहुत डरावना सपना चल रहा है, आपकी जान जा रही है उस हालत में, कई कई बार हुआ है, और तभी आपको ये सडनली ख्याल आता है अरे ये तो सपना ही है, और सांस में सांस आती है, और मतलब आपकी बॉडी तो पैरालाइज होती है, अदरवाइज तो मैं भाग भी सकता हूं उस समय उठ करके। उसी तरह किसी सुखद सपने में, अलग-अलग थीम के सपने हैं, उस सुखद सपने में ये आभास हो जाना कि मैं सपना देख रहा हूं, और फिर उस स्वप्न को अपने हिसाब से कंट्रोल करना बड़ा ही मजेदार है। आप में से कितने लोग ये अनुभव कर पाए हैं जरूर बताइए, मुझे बहुत खुशी होगी जान करके। ये अक्सर नहीं होता, कभी-कभी होता है। हालांकि अमेरिकन स्लीप फाउंडेशन का बोलना है कि 55% लोगों को एटलीस्ट जिंदगी में एक बार ये अनुभव जरूर होता है कि मैं सपना देख रहा हूं और ये रियलिटी नहीं है। अब अब कंट्रोल कर ना पाए या कर पाए अलग बात है, लेकिन ये आभास होना कि आप स्वप्न में हैं, 55% लोग इसको बताते हैं कि वो समझ पाते हैं, देख पाते हैं। पवन जी पूछ रहे हैं why do I see high mountains and deep trenches in my dreams. Good, ये भी एक कॉमन पैटर्न के अंदर आता है। अगर आपको बार बार आता है तो आपको कुछ सवाल के जवाब मिलेंगे अभी। अंचल बोल रही हैं मैं कलर्ड में Dream देखती हूँ और मुझे प्रॉपर real life वाला फील आता है। बहुत बढ़िया, आप ल्यूसिड ड्रीमिंग कर पा रही हैं। तो अंचल आपसे रिक्वेस्ट ये है कि खुद को, अभी देखिए जो लूसिड ड्रीमिंग है ना, इसमें आप खुद को सपने में, खुद के स्वप्न में खुद को जगाकर उसको कैसे कंट्रोल कर सकते हैं, थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, पाँच छः प्रोसेसेस हैं उसमें। तो उसमें एक प्रोसेस है कि अगर आप खुद को देख पा रहे हैं स्वप्न में, आप जाके आईने में देखें, आपको क्या पूरा खुद को देख रहे हैं आप आईने में? अगर आप देख पा रहे हैं मतलब आप सो रहे हैं, जग रहे हैं, आप स्वप्न देख रहे हैं। आप हाथ देखें अपने स्वप्न में उठा के, आपको क्या आपके हाथ पूरे दिख रहे हैं? अगर पूरे नहीं दिख रहे हैं मतलब आप स्वप्न देख रहे हैं। एक और चीज़ बताते हैं कि अगर आप स्वप्न में हैं और आपको ये आभास नहीं पता चल रहा है कि आप जगे हैं कि सोए हैं, तो नाक दबा कर देखें। नाक दबाए रखने के बाद भी अगर आप सांस ले पा रहे हैं स्वप्न में तो आप स्वप्न में हैं, अदरवाइज तो जगे होंगे तो आप खुद ही सांस उखड़ जाएगी। हाँ, राजीव जी बोले sometimes when we are sleeping and our palms are on chest then well afraid with dream. आ, ये तो है, हमें बचपन से राजीव जी बताते हैं कि छाती पे ऐसे हाथ रख के मत सो, डरावने सपने आएंगे। ये मैं सर्च करूंगा, आप भी करें। नायक जी आप क्या कलर में सपने देखते हैं उसकी बात बता रहे हैं कि आप लूसिड ड्रीमिंग जो स्वप्न में आप खुद को समझ पा रहे हैं कि आप स्वप्न देख रहे हैं उसके हिसाब से चेंज करते हैं उसकी बात कर रहे हैं? तो अगर लूसिड ड्रीमिंग है मैं बहुत खुश हूं कि आप वहां तक पहुंचे हैं। तो can you control lucid dreaming? Yes, आप कंट्रोल कर सकते हैं, ये प्रैक्टिस है, क्योंकि आप याद रखिए स्वप्न तो आपका ही है ना, तो आप तो हीरो हैं उसके, लेकिन कंट्रोल उसका हाथ में लेने के लिए थोड़ी प्रैक्टिस करनी होती है। दिमाग को बताना होता है कि आज रात ये सपना देखना है, कुछ थीम देनी है, तो दिमाग उतना उस हिसाब से जोड़ तोड़ करना चालू करता है।
नींद में, स्वप्न में जगने की कोशिश, सपना देख ही रहे हैं और उस बीच में बोलना है कि ठीक है अभी उठ जाओ। तो अगर आप खुद को उठ, और मान लीजिए आप स्वप्न की हालत में चार पांच बार आंख ऐसे ऐसे मिल मिलाएंगे तो आपकी जगने के चांसेस बढ़ जाते हैं। Sugata is saying sometimes person on a particular thing impacted you deeply can appear to your dreams. बिल्कुल। And Sugata, there can be a recurring theme जो कि आपके बचपन से शुरुआत होगी और आगे तक चलती जाएगी। मैं उसके बारे में बात कर रहा हूँ। एक दूसरी चीज है डे ड्रीमिंग, दिन में सपने देखना। मुंगेरी लाल के हसीन सपने। तो जैसे मान लीजिए हमारे क्लास में या मीटिंग में कुछ लोग ऐसे सब बातचीत कर रहे हैं और वो एकदम आंखें कहीं और कहीं और, तो जोन्ड आउट हो जाना, आ, किसी अपनी ही ख्यालों में खो जाना, तो उसको, हालांकि ये डे ड्रीमिंग है लेकिन आप जगे होते हैं उसमें, ये दिन में सपने देखना है। अभी हम रिकरिंग ड्रीम्स की बात करते हैं, जो सपना आपको बार बार आते हैं, तो ये रिपीटेटिव होते हैं, इसमें थीम भी होता है। एंड सुगाता, एक जो थीम है वो है कन्फ्रंटेशन, लड़ाई झगड़ा किसी से हुआ रहेगा ना और बचपन में हुआ रहेगा और वो दबी है चीज़ अंदर में, तो बार बार निकल के आती है। आ, कोई आपका पीछा कर रहा है, ये स्वप्न लोगों को बार बार आता है। आ, कहीं ऊंचाई की जगह से गिरना, तो पवन आपसे सवाल ये है कि आप जब भी गड्ढे देखते हैं या पहाड़ देखते हैं, क्या उसमें गिरने का भी अनुभव आप कर पाते हैं क्या? आ, मेरे बचपन में ये होता था गिरने वाला, बड़ा ही डरावना होता था भाई। आप पता नहीं कहीं बहुत ऊंचाई से गिरते थे यार, अंधेरे में गिरते ही जाते थे, गिरते ही जाते थे, और वो जो झूले पे फीलिंग नहीं आती आपको कि झूले पे किसी ने आपको जोर से धक्का दे दिया, तो वो जो वेटलेसनेस आती है वैसी फीलिंग होती थी। कई बार ऐसे धड़ाम से बेड पे गिरते थे, नींद खुलती थी तो उठ जाते थे, चल बेड पे हैं ये। और ये बड़ा कॉमन सपना है, वर्ल्ड ओवर लोगों को गिरने का सपना आता है। कई बार डर से फ्रीज हो जाना, अलग अलग सिचुएशन हो सकता है, चाहे वो सांप के सपने हो या कुछ मर्डर शर्डर हो रहा, कुछ अलग अलग थीम, बट डर का अनुभव भी होता है। एक और चीज़, ज़्यादातर सपने डरावने हो जाते हैं लोगों के, because जिस तरह के हम स्ट्रेसफुल सिचुएशन में, एनवायरनमेंट में हैं, या जिस तरह का हम अपने अंदर में बिटरनेस या जो लेके चल रहे हैं उसके हिसाब से सपने प्रभावित होते हैं। तो मुझे आश्चर्य नहीं होगा कि जो लोग मेडिटेशन करते हैं, जो लोग आ, किसी तरह की एक मेडिटेटिव प्रैक्टिस करते हैं, उसके सपने, उनके जो स्वप्न हैं वो कुछ अच्छी क्वालिटी के भी हो सकते हैं। नायक जी बता रहे हैं, thank you. If any odd situation try to see in good alteration. अच्छा, आप तो बहुत अच्छी बात कर रहे हैं, तो आप क्या स्वप्न को अपने हिसाब से मोड़ भी पाते हैं? तो अच्छी बात है। हालांकि ल्यूसिड ड्रीमिंग का एक बड़ा बेनिफिट इसलिए भी माना जाता है कि अगर आपको बार बार कोई स्वप्न डरावना आता है, खासकर ट्रॉमेटिक एक्सपीरियंस है, तो उसमें आप खुद को जगा कर बोल सकते हैं कि भाई ये सपना ही है, डर मत, सब ठीक हो जाएगा। तो नायक जी, मैं बहुत खुश हूँ आप इसकी बात कर पा रहे हैं। और पवन, आप गिरने की बात बता रहे हैं तो बड़ा कॉमन है ये, जो स्ट्रेस से रिलेटेड है, आपकी जो जीवन में दिन प्रतिदिन जो अनिश्चितता रहती है वो आपको उस तरह के सपने दिखाती है जहाँ पे आपको एक तरह का बेस नहीं मिल रहा हो, अनिश्चित हो, तो वो गिरने की फीलिंग आती है। मैं एक मज़ेदार वाकया बताता हूँ आपको। एक स्वप्न है जो मुझे बहुत बचपन से आता है, अब कितनी उम्र से आ रहा है ये याद नहीं है, बट हमारे गांव का स्वप्न है वो। गांव में हमारा जो 100 साल पुराना घर है, 125 साल पुराना हो गया। अब 125 साल पुराने घर में हमारी नॉर्थ की तरफ से, उत्तर की तरफ से मैं अक्सर देखता हूँ कि बड़े बड़े जहाज, तो जब भी छोटा था तो जहाज पुराने किस्म के होते थे, अभी भी वो स्वप्न आ रहे हैं। अभी जहाज क्या बताऊं, वो एलोन मस्क वाले रॉकेट भी हो गए हैं और बड़ी ही शांति से आते हैं, सब पूरे गांव के ऊपर छा जाते हैं और गांव हमेशा जगदीशपुर ही रहता है मेरा। और फिर उसमें से मिसाइल्स भी गिरते हैं, आ, कभी ये डरावना भी होता है, कभी उसमें फनी भी हो जाता है, लेकिन ये अटैक फ्रॉम चाइना साइड मेरे बचपन से मेरे दिमाग में चल रहा है। अब पता नहीं किसी जन्म में फाइटर पायलट थे, क्या थे, या कभी हुआ कि ये होने वाला है, समझ नहीं आया है। हालांकि ये जो जिस तरह से मेरी मेंटल कैपेसिटी बढ़ रही उसके हिसाब से वो सपना भी कॉम्प्लेक्स होता जा रहा है। एक और स्वप्न जो बचपन से मेरे मुझे आता है वो कि एक समय आएगा कि लोग आकाश में टीवी देख पाएंगे। आपको जो देखना है ना, तो अभी जब स्क्रीन देख रहे हैं, स्क्रीन देखने की बजाय आप ऐसे आकाश में देखें और एक बड़ा सा टेलीविजन, और आप अपने दोस्तों को भी बुला सकते हैं कि अच्छा आज मैं ये सिनेमा दिखाता हूँ। और आपने जो, अब देखिए आज स्वप्न बचपन से आ रहा है, पता नहीं कभी कोई बना दे कि आप मेंटल प्रोजेक्शन कर पाएं और सब लोग वो स्वप्न और वो फिल्म देख पाएं, तो ये भी सपना है। बट वो कोलकाता, I mean China की तरफ से अटैक वाला कॉन्सेप्ट बराबर से चल रहा है, बचपन से चल रहा है। एक दूसरा है थीम जो मेरे बचपन से दूसरा है, वो उड़ जाने वाला कि, और ये कुछ हद तक मैं ब्लेम नीलू भैया को करूंगा। वो नीलू भैया ने बचपन में मुझे बता दिया कि हम लोग तो स्कूल जाते हैं ना सिकंदरपुर मुजफ्फरपुर में, तो हाँ हम अपने खिड़की पे जाते हैं और हम ऐसे करते हैं और फिर सीधा हम उड़ के स्कूल चले जाते हैं। अभी तक सपने में उड़ रहा हूँ भाई साहब, स्कूल बैग अभी भी रहती है, मैं बड़ा हो गया हूँ फिर भी स्कूल बैग रहती है और उड़ के फिर स्कूल जा रहा होता हूँ, पर मज़ा बहुत आता है। फॉल्स अवेकनिंग, ये इतना मज़ेदार है कि कुछ लोग सपने में सपने में सपना देखते हैं कि वो उठ गए हैं और कुछ क्रिया कर रहे हैं। उस क्रिया में आपको बड़ी इंटरेस्टिंग चीज बता दूंगा। जो बच्चे बेड वेटिंग करते हैं उन्होंने अक्सर बताया है, जिनको बेड के ऊपर में पेशाब हो जाता है, उनको पूरा अनुभव होता है कि वो उठे हैं और जो भी उनकी टॉयलेट है, जो भी उनका जो जगह है यूरिनल का, वहाँ तक गए हैं और उन्होंने वो प्रक्रिया शुरू की है। फिर उनको रियलाइज़ होता है अरे बाप रे, ये तो झूठा है, हम तो बेड पे ही सो रहे हैं, और तब तक तो गड़बड़ हो गई। फिर बाद में न्यूज़पेपर लगाओ, क्या हो, नाम नहीं लूँगा, बट हैं हमारे जान पहचान में दो तीन हमारे बचपन की मंडली के लोग जिनको ये सपने आते थे कि उठ के रात में टॉयलेट चले गए हैं या फिर हमारी जो यूरिनल की प्रॉपर जगह वहाँ पहुँच गए हैं और वहाँ जाके यूरिनेशन चालू किया, लेकिन बाद में पता चला कि खुद ही। <laughs> अच्छा, आगे बढ़ते हैं। कुछ ड्रीम्स जो है ना वो हीलिंग ड्रीम्स होते हैं, जिसमें आपको एक बड़ा ही सुखद एहसास होता है, आपकी एक बैलेंस, पीस आती है, हार्मनी आती है, अच्छे अच्छे ख्याल आ रहे हैं, मीनिंगफुल पर्पस, कनेक्शंस आते हैं। आ, आ, आप मतलब सो के उठे तो आपको एक बड़ा ही सुखद सा अनुभव, मान लीजिए भगवान वगैरह दिख जाते हैं, कुछ आशीर्वाद दे देते हैं, या फिर कुछ मित्र दिख गए, कुछ एकदम पार्टी वार्टी हो रही कहीं पे, आ, बड़ा सुखद एहसास लेकर उठना। तो ये हीलिंग ड्रीम्स हैं जो कि आपके मतलब पूरी काया को वो एक पूरी शीतलता देते हैं, आपको अच्छा महसूस होता है। प्रोफेटिक ड्रीम्स जिसमें आपको भविष्य में क्या होने वाला है उसकी झलक दिख जाए। अभी ये पहले जो हमारे इतिहास में तो इसको बताया जाता था कि अक्सर जो देवता हैं वो अपने जो मैसेंजर होते थे उनसे स्वप्न के थ्रू बात करते थे कि अभी ये करना है, अभी वो करना है, ऐसे करना है। तो कई लोग अपनी जो डिवाइन, संध्या जी अगर आप सुन रही हो तो जो डिवाइन पावर है वो आप उसको देख पाते हैं। शक्तिमान आप ही तो नहीं है, नहीं है, ये देखिए डिस्क्लोज करने की बात नहीं है, सबका इज्जत और सबको बचाना है। बहुत सारे लोग हैं, बस चंचल आप समझ पा रहे हैं कि इसमें कितने लोग हैं जो कि जिनको ये स्वप्न आते थे, आपको मालूम है सबका नाम। तो ये प्रोफेटिक ड्रीम्स जो आती है ना, ऐसे स्वप्न जिसमें आपको भविष्य में क्या होने वाला उसकी झलक मिल जाए, तो ये बोलते हैं जो सबकॉन्शियस माइंड है हमारा, जो एक तो अचेतन जिसको हम बोलते हैं, अचेतन, चेतना मतलब जगी हुई हालत में, अचेतन जो दिमाग है वो एक तरह से जो एंटिसिपेट कर रहा है कि आपके भविष्य में क्या होने वाला है, उसकी आपको एक झलक दिखाता है जिससे आप उसके लिए तैयार हो सके। अब यहाँ पे मैं एक इंटरेस्टिंग चीज की बात करूँगा। आप में से कई लोगों ने ऐसा अनुभव किया होगा जिंदगी में कभी ना कभी कि कुछ एक वाकया हो रहा है, कोई कहीं से आ रहा है, कोई बात चल रही है और सडनली आपको लगता है ये मैंने पहले देखा हुआ है, और फिर आप स्टेप बाय स्टेप बता सकते हैं। मेरा पहला अनुभव है वो चंचल आप सुन रही हैं आपके साथ ही है कि हम छोटे थे, हम बच्चे थे और हम खेल रहे थे, और मुझे अभी भी याद है वो कोने में जहाँ पे अभी पापा ने वो कोने पे आंवले का पेड़ लगाया, वहाँ पे लाल उड़हुल का फूल हुआ करता था। तो उसके झुरमुट के पीछे से बैलगाड़ी की घंटी की आवाज़ आना, और मुझे तभी लगा कि ये मैंने देखा हुआ है, और आपको याद होना हो मैंने आपको बोला, बोला था कि अभी उधर से बैलगाड़ी आएगी उसमें ऐसा बैठा होगा। तो वो डेजा वू की फीलिंग, तो मैं डर भी गया था कि ये क्या है। फिर जैसे जैसे आगे बढ़े और कुछ माइंड पावर के लोग हैं जिनके सानिध्य में आए तो उन्होंने बताया कि ये बड़ी अच्छी चीज़ है कि अगर आपको इंट्यूशन हो रहा है, पूर्वानुमान हो रहा है, तो इसके ऊपर आप और सोचिए और काम कीजिए। तो ये जो भगवान बोलिए या नेचर बोलिए या सबकॉन्शियस, वो आपको पहले से कुछ चीज़ों के बारे में बता देता है कैसे होगा, और वो गट फील आती है आपको। अगले दिन सुबह उठ के आप डिसाइड करते हैं, नहीं ऐसा करना है, मुझे ऐसा लग रहा है। अभी हो क्या गया है, जो चीज़ें हमारी दादी माँ को, जो चीज़ें हमारे दादाजी को स्वप्न से उठते थे और वो उसको इमीडिएट एक्ट करते थे, क्योंकि उस समय की हमारी जो सभ्यता थी उसमें स्वप्न का बहुत इंपॉर्टेंस था। बट ये पढ़ा पढ़ा कर ये ना सब कुछ में लॉजिक घुसा करके, तो स्वप्न और लॉजिक के साथ नहीं चलता। वो तो इंट्यूशन है, वो तो कुछ और लॉजिक के बड़ी वाली चीज़ है, बट लॉजिकल माइंड ने स्वप्न की इंपॉर्टेंस को कम कर दी। तो मैं चाहूँगा कि बच्चे अगर सुन रहे हैं, आप लोग भी सुन रहे हैं, तो आप अपने इंट्यूशन पे बिल्कुल ध्यान दें। जो आपको बोले कि ये बंदा सही नहीं है, वो आपका दिल बोल रहा है आपको, आपकी जो एनर्जी फील्ड है वो आपको बता रही है सही नहीं है, उससे थोड़ी दूरी बना रखें। कॉमन थीम्स में गिरना, पीछा किया जाना, ये लक्षण है। पवन जी अगर आप सुन रहे हैं तो, और नेहा आप भी अगर सुन रही हैं तो, falling, being chased, having continuous negative dreams are indication कि आपकी लाइफ में एंजाइटी बहुत सारा है और कॉन्फ्लिक्ट बहुत सारा है। तो आपको नेगेटिव ड्रीम्स को कम करने के लिए मेडिटेशन, कुछ अच्छी चीज़ें पढ़ के जाना। क्या अगर आप रात भर मर्डर वाली टीवी सीरीज या नेटफ्लिक्स करके उसके बाद आप चाहेंगे कि आपको रात में सुखद स्वप्न है, तो आप तो सपना ही देख रहे हैं। हालांकि एक और इंटरेस्टिंग चीज़ बताऊं, मुझे अभी कोरोना काल में कोरोना का एक भी सपना नहीं आया, बड़ी अच्छी बात है। कुछ लोगों को जो कॉमन थीम है, मरने का स्वप्न आता है, दांत से रिलेटेड मुझे नहीं आया, बट बोलते हैं दांत से रिलेटेड स्वप्न आना बहुत कॉमन है। आप में से किन लोगों को दांत वाले सपना आते हैं बताइएगा। कुछ लोगों को ये स्वप्न आता है कि वो पब्लिक में नंगे हैं, बचपन की अवस्था से लेके बाद की अवस्था। तो जो न्यूरो फिजिसिस्ट हैं उनका बोलना है कि ये एक तरह से आपकी लाइफ में जो एक एम्बैरेसमेंट का डर है कि मान लीजिए मैं कुछ करने गया तो दुनिया हंस देगी मेरे ऊपर, तो जब ये ख्याल आपके दिमाग में आ रहे होते हैं तो आपको वो नग्नता वाले सपने आ सकते हैं। Thank you Neha ji. कुछ लोगों को अच्छा ये आ, मैं जानना चाहूँगा माताओं बहनों से कि प्रेगनेंसी के दौरान क्या सपने बहुत बढ़ जाते हैं? क्योंकि साइंस बताता है कि प्रेग्नेंट लेडीज बहुत ज़्यादा स्वप्न देखती हैं, बहुत ज़्यादा स्वप्न देखते हैं। पवन जी, क्या आप एंग्जाइटी और स्ट्रेस से अपने स्वप्न का रिलेशन बता पा रहे हैं? जरा बताइएगा। उड़ने के सपने भी काफ़ी कॉमन है, तो ये भी एक इंसान की डिज़ायर रही है। पक्षियों को देखकर हम हमेशा ऐसे देखते रहे हैं, और राइट ब्रदर्स साहब और दा विंची साहब, इन सब लोगों ने भी एक दिन स्वप्न ही देखा था, और आज अब सभी हम सब इतने कमाल से उड़ते हैं और फ्लाइंग एविएशन जो है इतना सेफ हो गया है, क्या बताऊं आपको कि आपके गधे पर से गिर के मरने के चांसेस ज़्यादा हैं बशर्ते कि प्लेन क्रैश में मरने के। तो इतने सारे प्लेन उड़ते हैं। विकी जी बोल रहे हैं बहुत बार पहाड़ से गिरने का सपना आता है। विकी, ये पहाड़ से गिरने का सपना, ऊंचाई से गिरने का सपना एक बहुत कॉमन थीम है, बड़ा नॉर्मल भी है, डरने की बात नहीं है ये।
ज़्यादातर लोग इस तरह का सपना देखते हैं और ये आपकी एंजाइटी या जो स्ट्रेस लेवल है, जब भी आपको जीवन में अनिश्चितता की भावना आती है तभी इस तरह का सपना आता है। हालाँकि बचपन में ज़्यादा होता है क्योंकि उस समय आपको बहुत चीज़ें प्रूव करनी होती है। अब मुझे ले लो ना, लास्ट वीक इस बॉडी में, इस अवस्था में वापिस हॉस्टल में हूँ, और हॉस्टल में कौन से लोग हैं? ऑफिस के लोग हैं। और मास्टर साहब आते हैं, पता नहीं कौन से मास्टर साहब हैं, सबको पेपर देते हैं, लास्ट में मुझे देते हैं और बोलते हैं ये लो तुमको इस बार 42 मार्क्स आए हैं इंग्लिश में। और जो पेपर है विकी इतनी शानदार है, सीबीएसई का सब एम्बलम है, मैंने अच्छे से सब कुछ लिखा हुआ है, वो टेस्ट कोलकाता में हुई है, उस पर स्टैंप लगा हुआ था, मुझे अभी भी स्टैंप क्लियर याद है। हर सवाल के जवाब के बाजू में और लिखा हुआ है Amit Shekhar read more, Amit Shekhar read more. अब बताओ, एक और चीज, कॉलेज के सपने आ जाते हैं, और कौन सी कि अभी उस स्थिति में है जहां पे पास नहीं हुए हैं, पास होना बाकी है, तो ये स्वप्न रिकरिंग है, चलता रहता है। गिरने वाले सपने अभी कम हो गए हैं जो बचपन में काफी कॉमन थे। अच्छा, किन लोगों को स्वप्न ज्यादा आ सकते हैं, जिनको स्वप्न आने के चांसेस ज्यादा हैं? तो बच्चों को सपने आते हैं कि ब्रेन एक फॉर्मेटिव स्टेज में होता है, या वो ज़्यादा रिकॉल कर पाते हैं क्योंकि उनके दिमाग में कचरा कम होता है। हमारे दिमाग में कचरा ज़्यादा है तो हम बहुत सारी चीज़ें याद ही नहीं रख पाते। प्रेगनेंसी के दौरान सपने बहुत सारे आते हैं, और किसी नज़दीक के कोई आपकी फैमिली में अगर गुजर जाएं, मर जाएं कोई, तो उस समय लोगों को सपने काफ़ी आते हैं। हालांकि हमारे चाचा जी का इंतकाल, चाचा जी गांव में गुजरे थे, बट उनके सपने आते हैं हमें कभी-कभी, काफ़ी अच्छे वाले सपने आते हैं। अच्छा, कुछ लोगों के मरने के बाद डरावने सपने आते हैं, कुछ लोगों के मरने के बाद एकदम कॉमन से सपने आते हैं। तो मेरे सपने में मेरे पापा भी आते हैं, अंकल जी आते हैं। अंकल जी तो अक्सर ये टॉयलेट में जाते हुए सपने में आते हैं और हंसते हुए रहते हैं देखकर, एक तरह से आशीर्वाद देते हुए। हमारे गांव में एक दादाजी का काम करते थे और यहाँ तक कि उन्होंने पिताजी को भी बहुत सारा मदद किया, बुझौन दादा, वो सपने में आते हैं मुझे अभी भी, बड़े सीधे साधे इंसान वो, और हंसते हुए आते हैं, तो उनको देखता हूँ मैं कभी कभी। अभी देखिए, ये थी स्वप्न के बारे में बहुत सारी बातचीत हो गई, उम्मीद है आप लोगों को कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ मिली होगी। और मैंने एक और चीज़ आपको प्रॉमिस किया था कि हम कुछ ऐसी चीज़ों की बात करेंगे, खान पान में क्या खाएं हम कि हमारी मेमोरी और कॉग्निटिव फंक्शन है, जो ब्रेन की फंक्शन है, उसको हम इंप्रूव कर पाएं। तो ब्रेन फूड में हम पहले बात कर चुके हैं, बट हम आज बात कर रहे हैं नूट्रॉपिक सब्सटेंसेस। मैं कोई दवाई केमिकल की बात नहीं करूंगा, मैं केवल खाने की बात करूंगा कि ऐसी क्या चीज़ें आप खा सकते हैं जो बिना दवाई, बिना सप्लीमेंट, जो हज़ार रुपए के आते हैं, उनको लिए बिना आप अपनी ब्रेन की कैपेसिटी को बढ़ा सकें।
पवन जी कुछ लिख रहे हैं, मुझे कुछ ऐसे लोग मिले हैं सपने में जिन्हें मैं कुछ दिनों के बाद रियल में देखता हूँ। सुपर, ये बहुत अच्छी बात है पवन, आप इसके ऊपर और ध्यान रखें और बिल्कुल टारगेटेड सपने देख सकते हैं। और हालाँकि ये बताया गया है कि बहुत ज़्यादातर लोग सपने में उन्हीं लोगों को देखते हैं जिनको वो जानते हैं, तो आप एक स्टेप आगे बढ़ रहे हैं, ये अच्छी बात है। आपने जिन्हें कभी पहले नहीं देखा उनको देख लेते हैं और बाद में अगर आप उनको पहचान पाते हैं तो आप डेजा वू भी देख पा रहे हैं। आप आ, बहुत सारी चीज़ें, आपका जो सबकॉन्शियस माइंड है वो आपको एक चित्र बना के बता देता है पहले से कि आपकी लाइफ में होगा, तो आप इस पर भरोसा रखें, इसके ऊपर और ज़्यादा तन्मयता से थोड़ा ध्यान दें, सोचें। शायद आप एक जर्नल भी लिखना चालू कर सकते हैं अगर आपके स्वप्न इतने पावरफुल हैं पवन। आप सुबह उठें और उठ करके आप लिखें कि आपने क्या देखा था। अगर आप लिख नहीं चाहते हैं, ये सब लोगों के लिए सलाह है, बेड जैसे उठे थोड़ा एक समय तो देना चाहिए आपको कि आप मैं क्या देख रहा था, क्योंकि रात भर जो ब्रेन ने प्रोसेस किया उसमें बहुत सारे क्यूज दिए आपको, बट गलती ये है कि उस समय नॉरएपिनेफ्रिन है ही नहीं ब्रेन में, तो याद कहाँ से रहेगा जो मेमोरी स्टोर करने का जो सब्सटेंस है। तो अगर प्रैक्टिस करें तो आप उसको याद कर सकते हैं। तो अभी कॉग्निटिव फंक्शन के ऊपर में आते हैं, तो नंबर वन मैं बात कर रहा हूँ मैक्स लुगावेर साहब की। ये एक जर्नलिस्ट हैं, हेल्थ फ्रीक हैं और इन्होंने किताब लिखी है जिसका नाम है genius food, food for brain, New York Times की बेस्ट सेलर है। तो उनकी आर्टिकल के हिसाब से मेमोरी इन्हांसिंग फूड में अंचल कुछ लिख रहे हैं, मैं आजकल बाबा अम्मा नाना नानी बड़े बाबा बड़ी दादी सबको एक साथ देखती हूँ। अरे बाप रे, एक साथ सब लोग इकट्ठा हो गए हैं, अच्छी बात है, बात करेंगे चंचल इसके बारे में। नंबर वन चीज जो मैक्स लुगावेरे साहब बोल रहे हैं वो है उनके हिसाब से ब्रेन फूड में एग, अंडा। अंडे में होती है एक चीज जिसका नाम है कोलिन। अब ये कोलिन जो है वो एसिटाइल कोलिन को बनने में मदद करती है। एसिटाइल कोलिन क्या करता है? लर्निंग में मदद करता है, मेमोरी में मदद करता है और डीप स्लीप में मदद करता है। तो एक अंडे में मोटा मोटा 125 मिलीग्राम एसिटाइल कोलिन होती है। बाकी दूसरे फूड सोर्सेज हैं उनमें भी, बट अंडे में कोलिन काफ़ी अच्छी पाई गई है। Number two, dark leafy vegetables, एकदम हरे जो साग सब्जियां हैं, जैसे स्पिनच है, लाल साग है, पालक है, पालक स्पिनच एक ही होता है, उसके अंदर में ल्यूटीन नाम की चीज पाई जाती है या जियाज़ैंथिन पाई जाती है। कैरोटिनॉइड्स होते हैं जो कि आपकी ब्रेन की मेमोरी की कैपेसिटी को बढ़ाते हैं, याददाश्त को बढ़ाते हैं। तीसरी चीज मेरी फेवरेट है, डार्क चॉकलेट। डार्क चॉकलेट में फ्लेवेनॉल्स होते हैं जो कि ब्रेन की कॉग्निटिव फंक्शन को बढ़ाते हैं। रिसर्च ने यह साबित किया है कि कोको जिससे डार्क चॉकलेट बनती है, डार्क चॉकलेट में जो क्लासिफिकेशन है 70 परसेंट कोको पाउडर होना चाहिए तो कड़वा होता है। लेकिन आपको धीरे धीरे आदत हो जाएगी, आपको फिर मीठे की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। तो डार्क चॉकलेट ना ब्रेन को ब्लड फ्लो जो है वो बढ़ा देती है। और ये माना गया है कि नई ब्रेन सेल बनाने में जिसको न्यूरोजेनेसिस बोलते हैं, उसमें डार्क चॉकलेट हेल्प करती है। तो नंबर तीन पे है। नंबर चार, कॉफ़ी। अगेन मेरी फेवरेट चीज़ है। कॉफ़ी पीने वाले लोगों में multiple sclerosis, Alzheimer's, Parkinson's disease के केसेस कम देखे गए हैं कि ये कुछ ऐसे केमिकल्स को ब्रेन में ब्लॉक करती है जो कि ब्रेन में सूजन पैदा करते हैं। तो कॉफ़ी को अच्छा माना गया है। हालाँकि don't overdo it, not more than two to three cups of coffee per day. दो बजे के बाद तो बिल्कुल नहीं, क्योंकि आपको नींद आने में ये कॉफ़ी मददगार नहीं होगी। तो जैसे ही दो बज जाए उसके बाद आप ग्रीन टी पी सकते हैं, चाय पी सकते हैं, कॉफ़ी ना पिए। कॉफ़ी सुबह के लिए अच्छी चीज़ है। अब ग्रीन टी बोला तो ग्रीन टी आ गई है पाँचवें नंबर पे। ग्रीन टी में कैटेचिन और एल-थियानिन नाम की जो कंपाउंड होती है, ये आपकी ब्रेन की फंक्शन को इंप्रूव करती है। तो जो लोग चाय ब्रेक लेते हैं उसके बाद उनका काम होने लग जाता है, इसके पीछे ये केमिकल्स हैं। हालाँकि चीनी अवॉइड करनी है, दूध शायद अवॉइड कर ले तो अच्छी बात है, ग्रीन टी पिए अच्छी बात है। छठे नंबर पर है एक्स्ट्रा वर्जिन ऑलिव ऑयल या कोकोनट ऑयल, जो आपको मीडियम चेन ट्राइग्लिसराइड्स देता है। ग्लूटाथियोन नाम की एक केमिकल है जिसको आपके ब्रेन में बढ़ाता है और जो ब्रेन की ओवरऑल ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस है, आ, मतलब एक तरह से जो गर्म होता है तो वो जो गर्मी होती है ना उसको कम करता है, ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस को कम करता है। आ, राजीव जी, आप किस चीज़ की बात कर रहे हैं? सेफ फॉर बीपी पेशेंट, किसी स्पेसिफिक मैंने तीन चार पांच चीज़ें बोल दी, तो आप जरा बताएंगे तो उसके हिसाब से मैं चेक करके आपको बताऊंगा। ब्रोकली स्प्राउट्स की बात होती है, ब्रोकली तो हम सब खाते हैं, वो हरी वाली जो गोभी आती है वो, बट उसकी जो बीज है उसको अगर स्प्राउट करें और अंकुराएं उसको, तो हमारे यहाँ तो अभी मैं कोशिश करूंगा कि उसकी बीज मिले और हम उसका स्प्राउट कर पाएँ, बट उसमें जो सल्फो, सल्फोराफेन जो कि ब्रोकली में होती है, आ, सारे क्रूसीफेरस वेजिटेबल्स में होता है, कैबेज में होता है, गोभी में होती है, मूली में होती है, ये सब ब्रेन के लिए बड़ी अच्छी चीज़ है और साथ में कैंसर फाइटिंग एबिलिटीज़ भी होती हैं। बट जो ब्रोकली स्प्राउट्स होते हैं उसमें तो 10 से 100 गुना ज़्यादा सल्फोराफेन पाई जाती है, तो ब्रोकली स्प्राउट्स रिकमेंड करते हैं। ब्लूबेरीज रिकमेंड करते हैं क्योंकि उसमें एंथोसाइनिन्स होते हैं। हमारे यहाँ जो कॉमनली अवेलेबल है टर्मरिक, उसमें जो करक्यूमिन होती है उसमें काफ़ी ब्रेन प्रोटेक्टिव पावर है। तो आपके खाने में हमारे यहाँ होती है हल्दी, ध्यान रखें कि हल्दी हर दिन खाने में जाना चाहिए।
फैटी फ़िश, जो तेल वाली मछली होती है, बड़ी नहीं छोटी मछली, जिसमें ओमेगा थ्री फैटी एसिड पाई जाती है, वो ब्रेन के लिए अच्छी है। ओमेगा थ्री फैटी एसिड आप फ्लैक्स सीड, अलसी, तीसी से भी पा सकते हैं। मैं मैडम के पीछे हूँ दो चार दिनों से कि आप तीसी की चटनी कैसे बनाती हैं, उसकी रेसिपी अगर आप एक मिनट की वीडियो में बता सके तो कोशिश करूंगा। कई लोगों के फ़ोन आते हैं मुझे कि उन्होंने तीसी खरीद तो ली है, इस्तेमाल कैसे करना है, तो करेंगे उसको। लास्टली वेरी इंपॉर्टेंट, जो ब्रेन और मेमोरी बढ़ाने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आखिर में बताते हैं, वो है पानी। तो पानी आपको लगातार पीते रहना चाहिए। लगातार का सेंस है, जैसे ही आपकी ब्रेन में थोड़ी सी भी डिहाइड्रेशन होगी, आपकी कॉग्निटिव फंक्शन नीचे जाती है। हेडेक पहला लक्षण डिहाइड्रेशन का, जिनको हेडेक होता है पानी पीकर देखें, थोड़ा नींबू डालें उसमें। और अपनी एक टिप शेयर कर देता हूँ, हम जब भी पानी में नींबू डालते हैं तो हम उसमें थोड़ी सी काली नमक डालते हैं, जो रॉक सॉल्ट होती है वो उसकी एल्कलिनिटी को बढ़ाती है, और उसमें हम थोड़ा सा मिक्स करते हैं जिंजर पाउडर, जो कि एक बहुत ही पावरफुल एंटी इन्फ्लेमेटरी है। तो आपकी बॉडी में कोई भी सूजन है किसी भी तरह की, काफ़ी अच्छा एंटीऑक्सीडेंट भी है और एक चटपटा स्वाद भी हो जाता है, तो आप उसको पी सकते हो। तो पानी पीने की सलाह, पानी कितना पीना है, बड़ा सिंपल लॉजिक है, जो आपकी पी है, जो पेशाब है, वो साफ होना चाहिए, हल्का पीलापन बट ज़्यादा पीला नहीं, कोई जलन नहीं होनी चाहिए, कोई तकलीफ नहीं होनी चाहिए। तो राजीव जी, कॉफ़ी बिल्कुल सेफ है, आप बिल्कुल उसको पी सकते हैं। और थोड़ी इसमें ज़्यादातर जो कॉफ़ियाँ आपको मार्केट में मिल रही हैं काफ़ी प्रोसेस हो जाती हैं। जो सबसे सस्ती वाली आती हैं उसमें तो शायद कॉफ़ी होती भी नहीं, चिकोरी मिला देते हैं ज़्यादा, लिख भी देते हैं, जैसे ब्रू वगैरह जो मार्केट में मिलती है उसमें एक दो कॉफ़ी है जो अरेबिका होती है, इथियोपिया की कॉफ़ी है, केनिया की कॉफ़ी है, तो ये महंगी हो जाती है। एक सौ ग्राम की जो बॉटल है वो आपको छः सौ से लेके हज़ार रुपये तक की आती है। और अगर आप उसको सुबह में एक या दो चम्मच, तो अभी डेविडॉफ की 57 नंबर की कॉफ़ी है, एस्प्रेसो, वो अच्छी है। नेस्कैफे गोल्ड में आपको इटालियानो करके आती है, उसका फ्लेवर माइल्ड है, बीच का है, वो भी एक छः सात सौ रुपये में सौ ग्राम की बॉटल आपको आ जाएगी। तो एक दो चम्मच गर्म पानी में डालना है, उसमें थोड़ी सी एम सी टी ऑयल डालनी है, कोकोनट ऑयल डाल सकते हैं, और ब्रेकफास्ट अवॉइड करना है। देखिए क्या मज़ेदार रिजल्ट निकल के आएगी आपको। यस, ब्लैक कॉफ़ी, चीनी नहीं, मिल्क क्रीम नहीं, दूध नहीं। तो आह, अच्छी जर्नी थी आज की। हमने एक डिफिकल्ट से टॉपिक को उठाया, बहुत लंबी बातचीत चल गई, माफ़ी चाहूँगा उसके लिए। स्वप्न का क्या है और स्वप्न के मायने क्या हैं हमारे लिए, और ऐसी कौन सी चीज़ हैं जिनको हम अपने खाने में लाएं तो अपनी मेमोरी की फंक्शन को बढ़ा सकते हैं। तो आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया आज ज्वाइन करने के लिए। तो पुष्कर भाई नमस्कार, thank you so much for joining. Mukesh Gupta ji hi, thank you for joining. Vicky भाई, मनीष कनौजिया जी, पापा, राजीव भाई, आपके कमेंट्स हमेशा अच्छे रहते हैं। Thank you Sandhya ji for your comments.
Sandhya ji, Chanchal thank you so much. Neelu भैया के मज़ेदार सपने हमेशा याद रहेंगे। Pawan Babu thank you so much for joining. और आप आगे बढ़ रहे हैं स्वप्न में और जीवन में भी मुझे जानकर बहुत खुशी है। थैंक यू राजीव भाई। नायक जी, आपने आज बहुत अच्छा योगदान दिया। Sugata thank you so much for your wonderful comments and encouragement. Thank you to all of you. Thank you Pawan once again. Thank you Chanchal. Chanchal मैं आपसे बात करता हूँ। राजीव जी थैंक यू, बिल्कुल ट्राई कर सकते हैं। तो इसी के साथ आज आप सबसे विदा लेते हैं। ज़्यादा नेगेटिविटी को अपने सर पे ना आने दें। ज़िंदगी में बहुत सारी अच्छी चीज़ें चल रही हैं। तो जल्दी मिलते हैं एक अच्छी टॉपिक के साथ, एक और नई सोच के साथ अगले शनिवार को। तो तब तक के लिए सुरक्षित रहिए। Bye bye, take care.